Welcome to Sourav Samajik all rounder channel. Sourav Samajik all rounder channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी नहीं दबाए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी दबाने ना भूलें।
तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पलक झपकते ही आपको याद हो जाएंगे।
तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। आज मैं बताऊंगा इंग्लिश ग्रामर का Article A_An_The का प्रयोग इतना बेहतर तरीका से मैं बता दूंगा कि आज तक जीवन में कोई भी नहीं बताया होगा और ना ही इतना बेहतर तरीका से आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए मैं इसको इतना बेहतर और सिंपल तरीका से समझाऊंगा कि आपको बिल्कुल समझ में आ जाएंगे। ध्यान दीजिए, को, खो, गो, घो ये सब जितना है सो से अक्षरों तक ये सब वर्ड आ जाए, यानी खाली जगह के बाद रहे ये सब वर्ड आ जाए, हिंदी लिखना है तो उसमें ए का प्रयोग होगा। बस ओ आ हर्षई दुर्गई हर्षऊ दुर्गऊ ए ऐ ओ औ अंग आ ये रहेंगे तो क्या होगा ए एन। लेकिन बच्चों में, बच्चा में जब आप लोग पढ़ते होंगे तो आप लोगों को सिंपल तरीका बता दिया गया होगा कि ए ई आई ओ यू रहेंगे तो एन का प्रयोग होगा। और अक्सर लोग यही बता देते हैं, नहीं ऐसा नहीं नियम है, ठीक है, ऐसा नियम फॉलो नहीं करेंगे। उसके बाद संपूर्ण जाति का बोध हो तो द का प्रयोग करना है। द का प्रयोग कहाँ किया जाता है? ए का प्रयोग मैं बिल्कुल बता दिया हूँ कि ए का प्रयोग करना है, ठीक है। ये सब वर्ड आ जाए, ए और एन में सस्पिशन यानी डाउट आए तो क्या करना है, तो ए का प्रयोग होगा और एन का प्रयोग होगा, ठीक है। लेकिन द का प्रयोग कब होगा, ध्यान दीजिए। संपूर्ण जाति का बोध हो, यानी जैसे कि आप मान लीजिए, एकदम बिल्कुल समझिए, जब अभी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो जब मैं आपको खाली जगह एक एक करके भरूंगा तो आपको ऐसा मस्तिष्क में एडजस्ट हो जाएंगे कि कभी भी नहीं भूलिएगा और किसी को भी बता दीजिएगा कि नहीं ये तरीका से पढ़ा जाता है, ठीक है। तो ओ आ हर्षई दुर्गई हर्षऊ ये रहेंगे तो ए ई आई ओ यू का प्रयोग कैसे बताएं, या फिर ए ई आई ओ यू का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन ये फॉलो नहीं करेगा। संपूर्ण जाति का बोध हो तो द का प्रयोग, नदी हो, ठीक है। संपूर्ण जाति आप समझ गए होंगे, जैसे कि मान के चलिए कुत्ता बोलेंगे, बिल्ली बोलेंगे, ये सब नहीं, जैसे डायरेक्ट एनिमल हो गया, ठीक है, तो उसमें द का प्रयोग होगा। इसी प्रकार आप जान सकते हैं कि किसी के नाम बोल दिए बुक एक बार, तो ठीक है, ये सब में जो होते हैं अक्सर द का प्रयोग होते हैं। और खास करके आप शॉर्ट ट्रिक समझ जाइए, अक्सर 99% शुरू में अगर खाली रहेंगे तो हमेशा द का प्रयोग होता है। अगर कोई भी वाक्य दिया गया है, ठीक है, अगर शुरू में ही खाली रह जाएंगे तो पूरा नहीं बोल रहे हैं, 99% होते हैं कि द का ही प्रयोग होता है। ध्यान दीजिएगा, ये आपको ट्रिक बता देता हूँ, ऐसा ट्रिक कोई नहीं बताएगा। नदी, समुद्र, झील, पर्वत, सूर्य हुआ, चांद हुआ, आकाश, यानी जितना भी तारा से लेके पृथ्वी तक है, ये सब में भी क्या होता है, द का प्रयोग। सुपरलेटिव डिग्री से पहले भी द का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो चलिए आज मैं भरता हूं और आज के बाद से कभी भी किसी का गलती ए एन द का प्रयोग नहीं होगा। तो यहाँ देखिए आपको जादू वाला ट्रिक बताया जाएगा जो कि आप सोच भी नहीं सकते होंगे कि इतना बेहतर ट्रिक कोई नहीं बताया होगा। ध्यान दीजिए, राम ईट्स डैश मैंगो, यहाँ पर लिखा हुआ है क्या, क्या भरेंगे, अभी बिल्कुल आप असमंजस में हैं तो टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि आप जो पढ़ रहे हैं Sourav Samajik all rounder Channel के माध्यम से पढ़ रहे हैं, और इंग्लिश में या मैथ में या साइंस में प्रॉब्लम हो गया तो मैं वीडियो कभी भी नहीं बनाऊंगा, क्योंकि आपको कोई भी प्रॉब्लम होगी तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैं बिल्कुल बना दूंगा। तो राम ईट्स डैश मैंगो, तो क्या लिखा हुआ है ये चीज़, मैंगो, तो यहाँ पर लिखना है हिंदी में, ध्यान दीजिए, मैंगो, मैंगो लिख दिए। तो शुरू में देखना है आया है क्या, मो, क्या आया है, मो, तो मो देखना है कहाँ पर है, ठीक है, मैं जो बताया हूँ मो कहाँ पर है, खोज लेना है, ये हुआ मो आया ना, हिंदी में देखना है मो आया, तो यानी कि यहाँ पर क्या भराएगा, ए, तो क्या बड़ी ए भर देंगे, नहीं, अपना मन में भी ज्ञान होना चाहिए कि पहला अक्षर बड़ी होते हैं, उसके बाद सारा का सारा छोटी होते हैं, लेकिन नाम हुआ बड़ा, जगह के नाम हुआ वो सब में बड़ा अक्षर बीच में भी रहने से होता है, लेकिन क्या होगा यहाँ पर क्या भरा जाएगा, ए, क्या भर दिए, ए भर दिए, ठीक है, कितना बेहतर तरीका है। उसके बाद है ध्यान दीजिए वी आर, ध्यान दीजिए वी आर गोइंग टू क्या होगा, डैश मार्केट, तो बाजार है, बाजार बोलने से पूरा बाजार का बोध हो जाता है, इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएंगे, आपको पता होगा कि यहाँ पर हो जाएंगे दा का प्रयोग। मैंने बोला था अक्सर, पूरा नहीं बोले, 99% शुरू में खाली रहेंगे तो दा का ही प्रयोग होगा, ठीक है, बता दिए हैं। तो उसके अलावा है वी आर गोइंग टू ए, यहाँ पर दा का प्रयोग अलग किया जाता है, ठीक है, अगर दा का प्रयोग करना है तो we are going to the क्या हो जाएगा, मार्केट, ठीक है, ना ए का प्रयोग होगा ना एन का प्रयोग होगा। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं यू रीड डैश बुक, अब इसको क्या लिखा हुआ है ये चीज, बुक, तो यहाँ पर भरना है क्या, क्या है, इसको क्या पढ़ा जाएगा, हिंदी से लिखना है, ठीक है, बुक। ध्यान दीजिए शुरू में क्या आया, बो, शुरू में क्या आया, बो, बो है कहाँ, यहाँ पर है, ठीक है, बो जो आप देख रहे हैं यहाँ पर है, बो रहेगा तो क्या होगा, ए का प्रयोग, तो यहाँ पर क्या हो जाएंगे, यू रीड ए बुक, ठीक है। आपको जा-, अगर ज़्यादा पढ़े लिखे टीचर यानी बड़ा बड़ा प्रोफेसर रह जाएंगे तो आपको इतना इंग्लिश बकेंगे, इंग्लिश बकने के चक्कर में ना ही आपको समझ में आएगा और आपको वीडियो देखा हुआ काफ़ी बर्बाद हो जाएंगे। इसलिए आपको मैं बताता हूं कि इतना बेहतर तरीका से शायद कोई नहीं बता सकता है। ध्यान दीजिए, dash Himalaya is a big mountain, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अक्सर शुरू में खाली रहेगा या फिर बड़ा हिमालय यानी जो पर्वत का नाम दिया गया है तो यहाँ पर क्या होगा, दा का प्रयोग होगा, ठीक है, आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। ध्यान दीजिए, dash English left India in 1947, तो यहाँ पर हो जाएगा द इंग्लिश, यानी पूरा का बोध हो जाता है इंग्लिश में, ठीक है। डॉग, यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, द डॉग, क्या हो जाएगा, शुरू में खाली है, the dog is a good animal, ठीक है, तो यहां पर क्या हो जाएंगे, द रिच, The rich are क्या हो जाएगा, हैप्पी। अब आपको लगता होगा कि अपने से बना दिया होगा और शायद बनेगा या नहीं बनेगा। देखिए मैं एक मॉडल पेपर जब भर दूंगा तो आपका पूरा का पूरा प्रॉब्लम दूर हो जाएगा, तो ध्यान दीजिए। तो चलिए मैं आपको यहाँ मॉडल पेपर भर के दिखाता हूँ। Here is dash orange for you, क्या लिखा हुआ है, here is dash orange for you. O है, ओ है तो क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए। आपको तो मैं ट्रिक बताया हूं कि अगर ओ आ गया ओ तो इसको लिखा क्या जाएगा हिंदी में नहीं, वो हिंदी में अगर लिखिएगा ओ तो बिल्कुल मिल जाएगा, ए तो भर दीजिएगा ए एन, लेकिन नहीं, ऐसा अगर पूरा में यूज नहीं होगा। जैसे आप एम में लिखिएगा तो ए का प्रयोग हो जाता है, इसी प्रकार इसमें यूज नहीं होगा। तो ऑरेंज है, ठीक है, ऑरेंज को क्या लिखा जाएगा, लिखेंगे ओ रेंज। हिंदी लिखना है, हिंदी लिखने से साफ और स्पष्ट पता चल जाएगा। ऑरेंज, ऑरेंज है तो ओ का प्रयोग कहाँ होगा, ध्यान दीजिए। ओ, यहाँ पर क्या आ गया, ओ, ओ आ गया। शुरू वाला जो अक्षर देख रहे हैं ये चीज ओ आ गया, ओ आ गया तो क्या होगा, ए एन का प्रयोग। तो यहाँ यानी कि आप देख सकते हैं ऑरेंज में क्या लग जाएंगे, यहाँ आप देख सकते हैं ए एन का प्रयोग। इसी प्रकार देख सकते हैं I shall give you dash one rupees, क्या हो जाएगा, ए वन रुपीज। ओ है, अभी वही बात ध्यान से सुनिए, जैसे है वन रुपी, ओ तो भावेल है, आपको बच्चा में सिखाया होगा कि ए ई आई ओ यू रहेगा तो ए एन लगा देना, लेकिन बिल्कुल गलत बात है, ऐसा करने से सारा नहीं बनेगा। आपको क्या करना है, ओ, ओ आ गया तो क्या एन लगा देंगे, नहीं, एन नहीं लगाया हुआ है क्योंकि इसको पढ़ा जाएगा ओ एन ई वन, हिंदी में क्या पढ़ा जाएगा, वन, वन। तो ये क्या है, वो है, वो जो है किसका आता है, ध्यान दीजिए यहाँ पर, यानी कि हो जाएगा ए का प्रयोग, यानी कि यहाँ पर क्या हो जाएंगे, ए का प्रयोग। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ए का प्रयोग किया गया है, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं this is dash useful, जैसे यू है और पढ़ा जाएगा इसको यूजफुल, you है तो क्या लगा देंगे, नहीं लगाना है, क्या लगाना है, ध्यान दीजिए। जैसे आप देख सकते हैं कि यूजफुल है, इसको हिंदी में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, यू एस ई, इसको लिखा जाएगा यूजफुल, यानी वाई का उच्चारण आता है, क्या का उच्चारण आता है, वाई का, यू आता है, ठीक है। तो यू आता है तो यो किसका है, ध्यान दीजिए, यो जो है किसका आ रहा है, शुरू वाला का, यानी क्या हो जाएगा, ए का प्रयोग। तो यहाँ भी हो जाएगा ए का प्रयोग। जैसे इससे पढ़ा जाएगा, एच लिखा हुआ है लेकिन पढ़ा जाएगा ओनेस्ट, पढ़ा क्या जाएगा, ओनेस्ट, ध्यान दीजिए, इसको पढ़ा जाएगा ओनेस्ट, ओनेस्ट। तो ओ है, ओ है तो क्या हो जाएगा, आपको पता होगा कि ओ रहने से क्या होगा, यहाँ पर ध्यान दीजिए हिंदी देखना, ओ रहेगा तो ए एन का प्रयोग, तो यहाँ पर होगा डी नंबर में देखिए कि यहाँ पर क्या भरा गया है, डी नंबर में ए एन का प्रयोग भरा है। जैसे आप देख सकते हैं इसी तरह से सारा भर लीजिएगा। जैसे एम ए, मैंने क्या बोला कि शुरू में खाली रहेगा तो दा का ही प्रयोग होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं जी नंबर में जो है, जी नंबर में क्या का प्रयोग है, जी नंबर में देख सकते हैं दा का प्रयोग किया गया है। इसी प्रकार आप जैसे एम ए, इसको क्या लिखना है, एम ए, जैसे सूरज के नाम है, पृथ्वी का नाम, सूरज के नाम, इस सब में क्या होगा, दा का प्रयोग। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या हो जाएगा, जी नंबर में, जी नंबर में जो देख रहे हैं दोनों में क्या है, द का प्रयोग। तो शुरू में खाली है और सूरज का नाम जो है बड़ा है, ठीक है, यानी सूरज हुआ, पृथ्वी हुआ, ग्रह, ये सब के नाम में क्या होता है, स्टार, ये सब में द का प्रयोग होता है। तो यहाँ भी द लगा दिए। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है एम ए, इसको लिखा क्या जाएगा, इसको पढ़ा गया है, कोई एम ए डिग्री कर लिया, ठीक है, इसको लिखेंगे एम, एम को कैसे लिखेंगे, ओमेगा मो एम, ए आ गया, क्या आ गया, ए, यानी पहला अक्षर ए आ गया तो क्या हो जाएगा, पहला अक्षर ए आ गया यानी ये आ गया, इसका मतलब क्या होगा, एन, यानी कि आई नंबर में जो होगा क्या होगा, आई नंबर में होगा एन का प्रयोग। इस तरह से आपको सारा का सारा आप बना के चेक कीजिएगा, बिल्कुल बन जाएगा। अक्सर आप देखते होंगे कि कहीं पर एम ए के जगह दे दिया है एस डी ओ, तो क्या लिखना है, एस को कैसे लिखते हैं, ओमेगा सो एस, पहला अक्षर क्या है, ए है, यानी ए रहने से क्या हो जाएगा, आपको पता होगा कि ए रहेगा तो क्या हो जाएगा, ए एन का प्रयोग हो जाएगा। इसी प्रकार आज के बाद से कभी भी नहीं बोलिएगा कि मैं Article नहीं जानता हूं, और पूरी तरीका से आप बताइएगा कि Article मैं इतना बेहतर तरीका से सीख गया हूं कि कभी नहीं भूलूंगा। तो वीडियो पसंद हुआ तो आप लाइक कर दें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने ना भूलें, नहीं तो ये चैनल आपके हाथ से निकल जाएंगे।